नमस्क्राइब ये स्टुएंट्स आया और दशेयरे की बहुत बहुत शुब कामना है आप सभी प्यारे वित्यारतियों को इस बार ये जो आज जो मैं वीडियो अप्लोड कर रहा हूं ये वेक्टरि स्पेस की सीरीज में चौदवा है और निश्यद रूप से इसको अप्लोड करने में काफी विलम हुआ है लेकिन जैसा कि आप देखेंगे बात में वीडियो में आप इस चीज़ को पाएंगे कि जो क्यों चुक्स की यह नियर्न के उसको बनाने का प्रियास किया गया है। तो जब यह वीडियो नहिता पैक इस क्लास के सेग्मेंट वाइस तो मुझे बीचपीच मैने देखा कि बहुत चीज़ें ऐसी थी जहांपर कुछ और सुधार की ज़रूरत थी या कुछ आपको extra input दिये जा सकते थे तो मैंने वो सारे सुधारे हैं और आपको बीच में देखने को मिलेगा कि कई जगे editing हो ये वीडियोस की उसे इसलिए हैं क्योंकि मैं और आप हम दोनों जानते हैं कि जो civil services means का paper mathematics का optional का उसमे linear transformation से सम्बंदित दो questions minimum एक तो है ही दो questions तो हर हालत में आने ही आने हैं जब हमारा target चार्ट सो प्लस लाने का हो 500 में तो ये बड़ा जरूरी हो जाता है कि छोटी-छोटी से जो subtle चीज़ें हैं बहुत छोटी-छोटी mathematics में खास तो और पर जिस पर आपको आगे भी उससे related questions पे ऐसी subtilities की जरूरत पढ़ सकती है तो उनको आपको clear किया जाए तो dear students somehow इस exception को छोड़ दें अगर यह जो इस वीडियो का upload करने में दे रहे हैं कोशिश यह रहेगी कि आपको vector space पे तो और अभी questions बहुत सारे हैं और मैं vector space पे मैं आपको questions continuously कराना भी चारा हूँ क्योंकि vector spaces पर अच्छे खास से large number of questions आते हैं तो vector spaces पर questions जारी रहेंगे लेकिन इस आज की class के बाद मैं अब आपको लेके चलूंगा mattresses पे तो चलिए शुरू करते हैं आज की class अब यह जो class है आज की यह linear transformation पर है और linear transformation पर एक ही class है इसमें आपको complete कर दिया गया है पूरा linear transformation और इस class में 10 questions हैं जिसमें से 8 questions civil services main से लिये गए हैं तो चलिए dear students शुरू करते हैं आज की class तो dear students मैं संजय मोहन भटनागर और यह मेरा YouTube चैनल है यह 400 प्लस जो मैंट है जो बनाया गया है आपको civil services mains में mathematics option में 400 प्लस मार्क्स एंशूर कराने के लिए तो just repeating आज की class में जो 14th class है vector space पर इसमें आज हम linear transformation समझेगे थोड़ा बड़ी class है आज और linear transformation को complete करेंगे और उसमें जो जो भी complexities हो सकते हैं वो भी मैंने सारी इसमें cover की हैं और 10 questions करेंगे जिसमें से 8 civil services के होंगे और यह मेरा telegram ID है तो यदि आपने अभी तक telegram जोइन न तो चलिए शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले agenda समझते हैं आज का और हमारा जो agenda रहेगा आज का सबसे पहले what is linear transformation in vector space kernel and images of a linear transformation तो मैं आपको यहां पर कुछ इस तरह से इसको समझाओंगा जो generally आपको किताबों में नहीं मिलता है मैं एक छोटा सा आपको एक idea देता हूं कि यह linear transformation है यह हमारा rn है और यहां से linear transformation rm यानि कि mth dimensional vector space में हो रहा है nth dimensional vector space से ओके और यह हमारा transformation है तो हमेशा ध्यान रखिए मैं आपको आगया और विस्तार से पढ़ाने जा रहा हूं कि kernel इसका सब space होता है मैं प्रूफ भी करूँगा और यह जो image है यह इसका सब space होता है और इसको मैं आपको प्रूफ भी करूँगा और इसी के अधार पर मैं आपको ranknality theorem भी प्रूफ करूँगा तो यह चीज मैंने यहां बोली दिया आपको kernel basically null space is called kernel तो यह बात हो गई तो मैं आपको समझाओंगा भी class मैं ranknality theorem करेंगे और ranknality theorem बहुत simple तरीके से आपको मैं पहले बिना technical terms का इस्तेमाल किए आपको ranknality theorem कहती क्या है यह समझाओंगा और फिर मैं आपको उसे प्रूफ परिक्षा से लिए गए हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की class तो let us understand first of all what is linear transformation in vector space बहुत simple terms में अभी मैं आपको कोई परिभाशा नहीं बता रहा हूं पहले मैं आपको एक basic concept और basic idea देना चाहता हूं कि linear transformation होता क्या है इसकी परिभाशा पर उसकी definition पर इसके बाद एक और question करा कर तब मैं बात करूंगा आपसे ओके तो हमारे सामने ये एक ए और x के बीच में एक multiplication दिया गया है a x ओके जहां पर a ये matrix है ये matrix है ये matrix a है और ये हमारे पास vector x है ओके अब हमें हमें इसमें ये work out करना है a x plus y where x is this vector x1 x2 x3 and y is this vector okay simple very simple है तो मैं इसमें मैं इसमें a x plus y work out करता हूं मैं इसमें work out करता हूं 2 2 1 2 5 7 1 2 3 x1 plus y1 x2 plus y2 x3 plus y3 is kay ka 5.1 अओक है ठिक है फिर्क है फिर्वार्च के गारे मृण टेक है अजह सो थिस्वेए वेश्म सिम्फ्मार्च मैट्रीकिस्टिकेश्ट एंजार्च की बेरे किसे से लेए वेश्म सिम्फ्मार्च मॉलिपिकेश्टिकेश्टिक ऑ केुके हैं ओक नेक्स रोबनेगी एक ओक नेक्स रोबनेगी इस वन ओके ठीक है और यह जो रिजर्ट हमारे पास आया इसको मैं ब्रेक कर देता हूँ ओके तो इसको मैं ब्रेक कर रहा हूँ इस तरह से ओके यह मैं अलग कर लिए एक्स वन एक्स पहला के पहले कंपोनेट ठीक है एक्स वाले कंपोनेट्स मैं अलग कर लिए जो पहली पोजिशन पर है ओके एक यह हो गया और ऑप्रियसली दूसरा कंपोनेट इसका हुआ okay and it is y 1 plus 2 y 2 plus 3 y 3 obviously is definition say is definition say this definition से हैं व कि वी हेब दिस एक्स प्लस ए वाई तो हमने इस गिविन मैं तरह नेखिश निकिल्ग अब प्रोव किया है एक्स प्लस वाई एक्स प्लस वाई और ग्रीघ्र को और और दूसरी Chy происходит a step प्रूफ करने जा रहा हूं तो एक relation हमने ये प्रूफ किया है और दूसरा relation में और प्रूफ करता हूं इसी matrix के साथ और obviously अगर इसी matrix के साथ तो पिर किसी भी matrix के साथ okay तो दूसरा relation देखते हैं इस में मैंने vector को c से multiply कर अब याज आपर C-Scalar है, non-zero scalar है, तो मुझे इसकी value निकालनी है, so it is 2CX1 plus 2CX2 plus CX3, then 2CX1 plus 5CX2 plus 7CX3 plus 1 plus 2CX2 CX3, और इस पूरी matrix मैंने C common निकाल लिया, so it is 2X1 plus 2X2 plus X3, 2X1 plus 5X2 plus 7X3, so X1 plus 2X2 plus 3X3, okay, and it is equal to C AX, okay, तो हमने क्या proof किया, हमने proof किया, A CX equal to C AX, okay, स्वाप ऐसे भी लिख सकते हैं, तो यह हमने दूसरी चीज प्रूफ की और पहली हमने क्या proof किया था, यह हमने पहला proof किया था, जहाँ पर एक कोई भी matrix है और किसी भी order की matrix है, और X जो है या Y वो compatible X और Y दोनो compatible dimensions के vectors है, और obviously X और Y same dimension के vectors हैं क्योंकि हमने को sum कर रहा है, ठीक है, तो अब यह आपको यह relation याद रखने हैं दो, तो इस पर मैं भी आपसे तोड़ा सा और बात करूँगा, पहले मैं आपको एक numerical question और कराता हूँ, ओके, अब linear transformation को कुछ और समझते हैं, और पहले मैं आपको इसको तोड़ा सा graphically समझाता हूँ, कि linear transformation होता क्या है, और फिर हम इसकी formal definition बढाएंगे, तो अब आप यह देखें कि आपके सामने यह दो vector है, पहला vector है OA, यानि के U1, यह वाला vector, यानि यह वाला vector, ओके, और दूसरा vector है U2, OB, यानि के यह वाला vector, ओके, आपके पास दो vector हैं, और इन दो vectors को हमने, यह जिस plane में है, उस plane को हमने transform करके, इन दो vectors का transformation किया, और हमने उस plane का transformation किया जिस plane में ये दो vector बने हुए तो ये जो दो vector हैं A और B ये इस तरह से हो गया ये vector A हो गया ये vector B हो गया तो ये vector जो A था जो कि minus 5, 2 था ये vector 4, 7 हो गया और ये जो 2, 5 था ये वाला vector ये vector 5, 4 हो गया अब हमको इसमें हर हालत में matrix मिलेगी जो in vectors को in vectors में transform कर रही है ओके try to understand यानि vector U1, U2 transform way vector T U1 और T U2 में ये जो U1 vector ये जो U1 vector था ये transform वर T U1 में और ये जो U2 vector ये था ये transform वर T U2 में ओके तो ये transformation वान का U1, U2 का यानि के T U1 और T U2 obviously ये matrix के जरीए represent होंगे and matrix is A ठीक? ओके? तो हमारे सामने ये जो vector थे दो minus 5, 2 और 2, 5 minus 5, 2 और 2, 5 ये दो vector थे ये दो vector, एक vector, ये दूसरा vector ये और ये transform way 4, 7, 5, 4 में 4, 7, 4, 7 और 5, 4 में transform ये transform होए इसका मतलब ये हुए है कि इस vector का जब transformation हुआ तो basically इसको एक matrix A से हम pre multiply कर रहे हैं ठीक है न? हम क्या कहना चाहरे हैं? कि ये जो दो vector थे ये इस तरह से हुए है तो ये जो T है, जो transformation तो ये जो transformation है ये रिप्रिजेंट हो रहा है एक matrix A के जरिये जो दो इस एक matrix means A is equal to obviously this matrix और इसके inverse से हम ने post multiply किया okay so this is the relation we have got this is the product of the two matrices we have got that will result into a matrix A okay I mean transformation matrix में यह अपने आपको convert करेगा यह जो product है अब हमें यह निकालना है ठीक अब यह हम लोग जब matrices पढ़ेंगे तो बाद में पढ़ेंगे इस चीज़ को कि एक 2x2 matrix का जो inverse दिया जाता है अगर वो matrix A, B, C, D है तो A और D तो रिप्लेस कर लेते हैं अपने positions ओके and B converts itself into minus B and C converts itself into minus C और इसका जो determinant है इसका determinant उससे हम divide कर लेते हैं so this is the inverse of this matrix तो मैंने यहाँ पर यही किया है मुझे इसका inverse निकालना है तो minus 5 और 5 आपस में interchange हो गए 2 minus 2 हो गया और यह वाला 2 भी minus 2 हो गया अब यह minus 1 upon 29 जो यह 29 है यह obviously इसका determinant value है minus 25 minus 4 equal to minus 29 so this is multiplied with this so obviously B's or 5 to 10 तो यह बहुत simple matrix multiplication है तो मैं इसको नहीं कर वा रहा हूं so this is the matrix A तो हमारे निये हैं यह जो हमने जो transformation किया था यह वाला इस transformation की जो corresponding matrix है वो हमको मिली है यह ओके graphically point बिल्कु क्लियर हो गया आपको कि हमने यह हमारे सामने दो vectors हैं इस plane पर इस plane का transformation हुआ इन दो vectors का transformation इस थाना से हो गया ओके और इसमें जो transformation की यह corresponding matrix थी वो हमको मिल गई है ठीक चलिए अब इसमें थोड़ा सा और आगे चलते हैं इस question में हमको corresponding matrix ही निकाल ले थी वो हमने निकाल ले है ठीक है चलिए अब इसमें थोड़ा सा और आगे चलते हैं अब हम आते हैं formal definition of linear transformation पर तो linear transformation की बहुत simple formal definition क्या है कि V और W vector spaces है हमारे पास तो यह हमारे पास V है यह transformation हो रहा है V का U में तो basically T is rather a function इसमें V input है और U obviously output है तो यह जो function है T जिसमें V transform होता है W में it is called a linear transformation यदि कोई भी दो vectors इसमें इसमें U और V अगर हमारे पास दो vector हैं तो हर हालत में T U plus V बराबर T U plus T V यह हम पहले वाले example में देख चुके है जब हम मैंने आपको इसको matrices समझाया था ठीक है ओके तो एक condition तो यह है linear transformation की और दूसरी condition जो hold करनी चाहिए यदि किसी function को linear transformation होना है तो दूसरी condition है कि T of C of U where C is a scalar equal to C of T of U अगर मैं इन दोनों को combine कर देता हूँ तो combine करके मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ T of C U plus D V where C and D C and D मैं लिखना भूल गया हूँ C and D are scalars then it is equal to C of T U plus D of T V ओके clear चले तो यह हमारे लिए formal definition है linear transformation की अब linear transformation के लिए कुछ चीज़ें जाननी सरूरी है तो एक linear transformation में हमारे पास ये एक vector एक हमारे पास vector space V है जिसकी dimension है N ये transform होता है एक दूसरे vector space में जिसकी dimension है M ओके इसका मतलब यह है कि इसमें रहने वाले हर vector को इसका एक vector assign होता है फर एक्जामपल यहां पर अगर मेरे पास एक u vector है तो यहां पर मेरे लिए है इस पर एक t of u vector होगा ख्लियर? ठीक तो linear transformation जो है basically एक function है जिसमें x input है जहां पर x belongs to this set x belongs to v तो x को input लेता है और tx को tx belongs to this this vector space and tx is output ok और यह जो पूरा जो vector space है यह इस transformation का यह function का domain है और यह जो पूरा vector space है यह वाला यह co domain है इस transformation का ठीक है अब अगर इसमें एक मेरे पास member x है और इसकी जो इधा image बन रही है वो t of x बन रही है तो t of x is called image किसकी image? x की image of x और जितने भी हमारे पास इसमें t of x है उन सबका जो set है वो कहलाता है range यह हम already functions में इस चीज़ को पढ़ चुके है ok clear अब linear transformation में ही एक हमारे पास एक बड़ी interesting theorem है जो हम प्रूव बात में करेंगे कि हमारे पास एक यह linear transformation है v2 w अब इसमें मेरे पास वेक्टर से हैं v1, v2, vn and they are linearly dependent तो इनकी जो images इधर बनेंगे यानि कि tv1, tv2 यह सब हर हालत में linearly dependent होंगी अगर यह यहाँ पर जो pre images है अगर यह dependent है तो इनकी images हर हालत में dependent होंगी लेकिन अगर यह images linearly independent है इफ यह सारी जो है अगर यह linearly independent है तो इनकी जो pre image होगी यह वाली यह हर हालत में independent होगी यह एक interesting theorem है repeat कर रहा हूँ कि यहाँ पर अगर हमारे पास vectors हैं v1, v2, vn and they are dependent है तो इनकी images भी dependent होंगी लेकिन अगर images linearly independent है तो उनकी pre images भी linearly independent होगी अब कुछ questions करते हैं जो पहला question है मारे सामने civil services 2011 का है okay so let us start okay so let us take a numerical question from civil services means 2011 का question है तीन vectors दिये गए है 1, 1, 1, 2, 1, 2 and 1, 2, 3 show करना है they are linearly independent in R3 और एक transformation दिया गया है R3 से R3 जो इस तरह से defined है यह definition है transformation की show करना है कि यह जो transformed vectors है यह linearly dependent है इनकी pre images linearly independent है यह इनकी pre images linearly independent है लेकिन इनकी images linearly dependent है तो यह इसी का extension है यह मैंने भी आपको समझाया थे यह वाली थी वारम जिसमें यह था कि अगर यह हमारे पास यह V2W अगर एक transformation है मैंने आपको यह समझाया था कि अगर यहाँ पर जो vectors है V1, V2, VN यदि यह dependent है linearly dependent है तो इनकी जो images है वो भी linearly dependent होंगी लेकिन अगर images linearly independent है तो इनकी pre images भी linearly independent होंगी लेकिन अगर यह linearly independent है यह तो कते ही आविशक नहीं है कि इनकी images भी linearly independent है एक्चली यह question यही प्रूफ कर रहा है तो सबसे पहले हम यह जो हमारा जो तीन vectors है वी में यानि इसमें इसको हम linearly independent प्रूफ कर देते हैं तो लगाते हैं हम इसमें elementary row operations इसको echelon formula आने के लिए sorry r2 becomes r2 minus r1 and r3 becomes so this is 1 2 1 1 minus 1 sorry 0 minus 1 1 and this is 0 0 2 obviously इसमें एक भी जीरो रो नहीं है यानि तीनो रोस जो है वो non zero है तो इसका जो rank है वो तीन है इसका मतलब यह तीनो vectors यह तीनो vectors यह linearly independent है यह तो प्रूफ होगे ओके यह तो प्रूफ होगे अब इनकी images work out करते हैं ठीक check let us start सो सबसे पहले T1 1 x पराबर 1 y पराबर 1 z पराबर 1 so it is 1 plus 2 plus 3 पराबर 6 comma 1 plus 2 plus 5 and 2 plus 4 plus 6 equal to 2 okay ठीक इसके बाद T2 1 2 okay comment so now let us check for mindfulness okay now this is very simple and this is so means rank is equal to 2 this means that it is linearly independent 2 vector 3 vector linearly independent नहीं है इसका मतलब इसकी जो 3 vector हमको मिले ये linearly dependent है okay क्योंकि rank दो आया इसको दो ही vector में linearly independent है और 3 vector linearly dependent है okay the point is very clear so the question is solved simple आसान question था linear transformation में जो सबसे important concept है वो है kernel का इस पर मैं पुरानी classes में पहली classes में बात कर चुका हूँ और आज मैं सिर्फ repeat करूँगा लेकिन आज मैं exclusively linear transformation के reference में बात करने जा रहा हूँ तो ये परिपाशा तो आपके लिए लिखी हुई है तो मैं आपको समझाता हूँ एक इस तरीके से कि ये मेरे पास एक vector space V है और ये मेरे पास vector space W है और ये मेरे पास transformation है ठीक है simple अब just try to understand very simple kernel का concept बहुत simple है कि ये मेरे पास कुछ vectors ऐसे हैं ये vectors remember V में है और हम ये मानते हैं कि ये rn है ये rm है इसका मतलब ये है कि जो t जो होगा ये जो transformation होगा it shall be represented by ये matrix of the order of them into n ओके तो मेरे पास ये कुछ vectors है इनकी image obviously इसमें बनेगी यहां बनेगी इस transformation के तहर्ट अगर इन सबकी image 0 vector बनती है अगर remember अगर vector space V के ऐसे सारे vectors का समू सेट जिनकी image w में 0 vector बनती है तो ये सारे vectors kernel कहलाते है simple, very simple, very simple इससे ये भी जाहिर होता है जो मैं आपको भी prove करूँगा इसी class में कि ये जो kernel है ये एक sub space है vector space V में subset तो है ही obviously subset तो है ही ये vector space V का लेकिन ये sub space है किसका vector space V का kernel remember तो जब हम एक matrix M गुण एन की बात करते हैं तो ये जो kernel होता है it is a sub space of Rn okay, simple तो definition बहुत simple है कि kernel को हम k, e, r, t से लिखते हैं ये सारे ऐसे vectors हैं V में जो map करते हैं zero vector को W में okay, इसका मतलब ये है कि kernel T उन सारे vectors का समू है उन सारे vectors का जो vectors V को बिलॉंग करते हैं इसको ऐसे vectors जिनकी mapping zero यहां ये लगाना रह दिया है okay, simple simple मेरे ख्याल से kernel आपको याद रहेगा तो kernel vector space V में जहां पर हमारे पास linear transformation V to W है तो vector space V में ऐसे सारे vectors का set है अभी मैं set पोल रहा हूँ सब space बाद में प्रूफ करूँगा ऐसे सारे vectors का set है V में जो map करता है W में zero vector okay, simple kernel is clear अभी आपको और clear होगा अभी आपने kernel पढ़ा इसको मैं दूसरी तरह से भी आपको समझाता हूँ जो पहली classes में भी हम लोग पढ़ चुके है कि यह जो हमारे पास matrix A है जो की linear transformation का representation है representation है तो अगर इस matrix के साथ में एक linear homogeneous equations का system बनाता हूँ तो इसमें जितने भी solution मुझे मिलते हैं उन सबका set null space कहलाता है यह हम पढ़ चुके हैं ठीक है null space कहलाता है ठीक है और यह जो null space है यह भी हम पढ़ चुके हैं यह इस matrix में इसका तो यह इसका सब space है अब rn क्या है rn basically vector space v की dimension है जहाँ पर w की dimension m है इसलिए यह हम इसको ऐसे लिखेंगे और vector space v की dimension n है तो हम इसको ऐसे लिखेंगे ठीक है अब दूसरा जो important शब्द है linear transformation में वो है image तो यह हमारे पास एक linear transformation है अब यहाँ पर कुछ vectors है जिनकी images यहाँ है यानि कि यह vector अगर v1 है तो यह tv1 है यह v2 है तो इसकी image for example यह tv2 है यह v3 है इसकी image tv3 है यह v4 है इसकी image and so on v4 है अब इन सब का set इन सब का set image कहलाता है तो यह बड़ी simple सी बात हो गई समझने की यह है कि set of image एक subset है किसका w का remember kernel is a subset of vector space v जिसको kernel को मैं भी sub space अभी आपको समझाने जा रहा हूँ प्रूफ करने जा रहा हूँ लेकिन image is a subset of vector space w मैं भी आपको मैं प्रूफ करूँगा एक question में जिसमें यह image भी sub space है w का remember तो मैं इसको short में फिर से लिख देता हूँ कि kernel kernel sub space है किसका rn यह हम v है ना और image जो है वो sub space है rm w का यह मैं आपको अभी प्रूफ करने जा रहा हूँ okay simple clear तो अगर हम definition की बात करें तो image of t यानि कि इसके जरिए जो image बन रही है vector space v के vectors की is the set of vectors in w यह वाले such that image t obviously image t is equal to all w यह सब w यह w1 यह w2 यह w3 यह w4 all w belonging to यह set such that okay simple तो यहां पर हम प्रूफ कर रहे हैं कि यह जो null space है या kernel है मैं गुड़ान मैट्रिक्स एक आगा है अगर kernel की बात करूँगा तो kernel का मतलब होगा कि मैं linear transformation की बात कर रहा हूँ अगर मैं null space की बात करूँगा तो basically मैं एक matrix की बात कर रहा हूँ ठीक है न लेकिन matrix is always related with a linear transformation very simple तो kernel या null space of a matrix A obviously A represented transformation T is a subspace of Rn यह अभी हम पीछे देखके चुके इसको प्रूफ करते हैं sub space prove करने के लिए हमको 3 चीज़े prove करने होती है number 1 zero belong करता है उस subset को जिसको हमने sub space declare करना है अगर जिसको हमने sub space declare करना है अगर उसमें 2 element है तो इनका summation भी उसी में होना चाहिए number 2 और number 3 यह कि अगर x उसमें कोई member है तो for some scalar c यह c actually उसी को belong करना चाहिए अगर यह 2 यह और यह वाली 3 condition satisfy होती है तो obviously जो subset है वो sub space declare हो जाता है उस vector space का तो इस तरीके से मैं इसको prove कर देता हूँ अब सबसे पहले बात करते हैं zero vector की अगर हम यहाँ देखें तो यह देखें इसको थोड़ा सा please try to understand कि यह मेरे पास एक m गुणा n matrix है तो यह मेरे पास एक m गुणा n matrix है obviously ठीक है ना और यह मेरे पास एक zero vector है ठीक है और यह जो zero vector है यह अब अगर मैं यह simple matrix multiplication है तो मुझे फिर से यह zero vector मिलता है जो इस dimension का है जीरो vector रहा और यह भी zero vector रहा जो इनके product के परणाम सरूप हमको मिला ठीक है तो यानि zero vector हमारे पास है इस तरह से है कि a zero is equal to zero ओके simple very point very simple the point is very clear तो यह वाला point हमारा strand कर जाता है ठीक है तो यह जो zero vector जो rn में था यानि यह वाला यह na में है इसकी image na में है यह रही clear दूसरा point लेते है दूसरा point लेते है इसमें हमारे पास दूसरा point है कि अगर x और y हमारे पास दो member है na में तो x प्लस y भी na में होना चाहिए ठीक है ना अब देखिए अगर x और y na में है तो मैंने जिर्फ x को मैंने x1, x2, up to xn लिखा है लेकिन y को में मैं obviously y1, y2, y3, yn लिख सकता हूँ लेकिन आपको चीज यहां से clear हो जाएगी चुकि ax बराबर 0 vector यहां से इसलिए ay भी 0 मैं सिर्फ x1, x2, x3, xn लिख सकता है y1, y2, y3, yn लिख सकता है इसका मतलब यह हुआ कि इन दोनों को समेशन है उसका योग भी 0 आएगा very clear इसका मतलब यह है कि हमें सिर्फ यह दिखाना है यह x और y second point लेते हैं अब हमारे पास दो arbitrary vectors है x और y एने में अब चुकि एने की definition ax पराबर 0 है इसलिए हर हालत में इन दो vectors के लिए ax पराबर 0 और ay पराबर 0 very clear हमको सिर्फ यह proof करना है कि x plus y भी एने में है बहुत simple है जिसको हमको proof करने के लिए a of x plus y equal to 0 दिखाना होगा simple very simple अब ax plus y is equal to ax plus ay plus y1 plus y2 x3 plus y3 and so on so on plus yn तो हर हालत में मेरे पास 0 plus 0 plus 0 means 0 0 0 0 यह आ जाएग यह point is clear यह ठीक है ठीक है इसका मतलब यह है कि x plus y भी एने में है और इससे जो b exams है वो भी satisfy होता है ठीक है simple तो जो इस तीसरी या c property है कि अगर x belong x कोई vector जो na को belong कर रहा है और d कोई real number है then d of x या d into x must belong to na simple चीज है तो हमारे पास यह arbitrary vector है x जो belong करता है na को और एक scalar है d जो belong करता है real numbers को अब na की definition के नुसर obviously ax परावर 0 यह तो शुरू से ही आपको पता है यह definition है ठीक है ना हमको यह show करना है ठीक तो अगर हम इसको इसको अगर हम d से multiply करें को हमारे पास यह रहेगा लेकिन यह obviously it is equal to 0 और इसको मैं हर हालत में ऐसे लिख सकता हूं ठीक ठीक बेरी simple और obviously इससे this is equal to और इसलिए हर हालत में यह जो dx है यह भी na को block कर गया ठीक है ना चुकि definition यह थी x के जगे dx आ गया है इसका मतलब dx भी na को block कर रहा है तो यह c satisfy होता है तो यह तीनों जो properties है सब space की यह satisfy होती है और इसलिए यह जो null space होता है न ये हर हालत में अगर matrix m Good and have matrix a है तो यह rn का सब space होता है जो मैं आपको आपको बता rn है यह हमारे पास rn है यह हमारे पास rm है यह transformation है और यह transformation इस matrix represent होता है तो जो null space होता है वह इसका sobie space होता है यह मैंने भी आपको तो तिन स्लाइट्स पहले बता है, ठीक है, clear, चले, हाँ, image जो है, जो मैं शुरू में आपको बोल रहा था, image इसका subset होता है, इसका, null space इसका, image set इसका, जो मैं अभी आपको थोड़ा देर में प्रूफ कर लो, होगा इसी line पर अभी आपके सामने जो line है, ठीक है, ओके, तो अब बात करते हैं, थोड़ी सी rankality theorem, कि rankality theorem important है, इसको तो थोड़ा दिहान से समझ लिजेगा, और अगर आपको इसको समझने में कोई problem हो, तो आप मुझे हर हालत में telegram channel पे लिख सकते हैं, या नीचे comment में लिख सकते हैं, मैं इसनिए इसको important बता रहा हूँ, थोड़ा lot कर तो इसको आपको अच्छे से समझ लेना चाहिए, मैं आपको इसको बहुत ही practical और वहवारिक उधारनों से मैं आपको समझाओंगा, मतलब ये theorem कहना क्या चाहती है, तो पहले इसको idea समझ लेते हैं, कि अगर मेरे पास कोई भी matrix है, A matrix है, तो हर हालत में, तो मैंने आपको श एक linear transformation को represent कर रही है, इस linear transformation को, ये चीज़ आपको हमेशा धिहान रखनी चाहिए, अब चुक्कि ये matrix है, M गुणा N, तो इसमें column space भी है, और इसमें null space भी है, ये भी आपको clear हो गया, ये हम पिछली 10-12 class से लगातार कर ला है, ठीक ना, तो किसी भी matrix में column space भी होता है, और null space भी होता है, यदि इसमें भी आप मेंसे किसी को clarity नहीं हो, तो या तो आप पुराने वीडियो देख लें, या मेरे को message कर दें, टेलिग्राम चैनल पे या WhatsApp ग्रूप में, तो आपको मैं फिर से किसी next class में, दो त्री मिनट की चीज़ है, मैं फिर से समझा दूँगा, null space क तो हम kernel भी बोलते हैं, simple, okay, अब अगर kernel की जो dimension है, जिसको हम nullity बोलते हैं, इसको हम पिछली कुछ classes में बात कर चुके हैं, जिसको हम nullity बोलते हैं, अगर इसकी dimension r है, तो column space की जो dimension है, हर हालत में n-r होगी, यह हम पीछे कुछ questions में कर चुके हैं, पिछले वीडियो में, अ अगर नहीं ध्यान है, तो आप देख सकते हैं, नहीं तो मुझे देख सकते हैं, मैं repeat कर दूँगा, repeat कर रहा हूँ, मतलब यहाँ पर सिर्फ यह वाला point की, अगर kernel की जो dimension है, जिसको हम nullity बोलते हैं, अगर r है, तो rank column space का n-r होगा, clear, चीक है, यहाँ पर n क्या है, यह आप कुछ column जो है, मैं पुरानी चीज में repeat कर दे रहा हूँ, कुछ column जो है, वो obviously private columns है, जो यहाँ आकर fall करेंगे, वो column space बनाएंगे, और कुछ column जो है, वो kernel के लिए हैं, जो इसका space create करेंगे, तो इन दोनों का जो sum होगा, obviously वो n के बराबर होगा, where n is the total number of columns, जो मैंने यहाँ पर लिखा है, मेरे खाल से point clear हो गया है, इसमें को doubt तो नहीं है, ओके, अब nullity का मतलब क्या होता है, कि यह वाले यह दो column है, जब मैं इस पूरी matrix को मैं कुछ इस तरह से लिखता हूँ, इस तरह से जब मैं लिखता हूँ, और फिर मुझे जो solution मिलता है, solution जो मिलता है, जो क space create करते हैं, और ऐसे सारे variables जो मुझे non-zero मिल जाते हैं, उन सब को मैं free variables कहता हूँ, और उन free variables की संख्या मुझे nullity या null space की जानकारी देती है, मैं repeat कर देता हूँ, कि मेरे पास ये a गुणा n, m गुणा n, sorry, एक matrix है, जिसमे number of columns n है, इसमें से यह जो आले जो column है, यह column nullity क है, यानि जब मैं a x परावर 0 रखूँगा, यह पूरी matrix a है, तो मुझे इसमें से, मुझे कुछ variables ऐसे मिलेंगे, जो non-zero होंगे, non-zero variables की संख्या मेरे को nullity देगी, simple, okay, very clear, अब इसको और आगे थोड़ा सब समझ लेते हैं, कि मैं यह आपको पताई चुका हूँ, कि कोई भी linear transformation, जो rn2rm है, rn2rm है, यह एक matrix से represent होता है, जो m पूरा है, ठीक है, very simple, तो more or less यह वही बात कही गई है, जो पिछली slide में थी, यह कही है, लेकिन इसमें एक line जोड़े गई है, और वो line क्या जोड़े गई है, यह तो line है वही है, जो पीछे कही गई थी, the image of a is precisely the column space मैंने जो आपके सामने अभी पीछे यह column space बनाए थे, column बनाए थे, मैंने कहा था कि, for example, यह जो column है, यह आपके free variable वाले column है, यह free columns है, यह आपके private columns है, तो basically जो column space है, वो इन से बन रहा है, इन से, ठीक है न, और इसी से आपकी image of a बन रही है, तो image of a is precisely the column space of a, please remember, इसको आने वाले question में मैं कुछ apply करूँगा, तो आपको जादा clear होगा, जादा clear होगा, तो यह जो image of a है, for example, for example, मेरे पास, for example, आप इसको ऐसे समझिए, कि यह RN है, यह RN है, यह RN है, यह कुछ vectors ऐसे हैं, जिनकी image zero vector है, है न, तो यह वाले जो वेक्टर है, यह तीन, यह obviously, यह न space का हिस्सा है, लेकिन इसके अलावा जो बचते हैं, जिनकी image non zero है, वो सब column space का हिस्सा बचते हैं, तो image of a is precisely the column space of a, अगर हम image की बात करें, non zero image की, तो वो सब column space, a के column space का, को generate करते हैं, okay, the point is clear, मैं अभी इस पर जब कुछ और questions लोंगा, तब आप कोई चीज़े हैं, और clear होंगे, लेकिन मेरे ख्याल से चीज़ आपको समाझ में आगई होगी, इसमें हम थोगा सा ज्यादा समय दे रहे हैं, क्योंकि important theorem है, कि ऐसे सारे vectors, जिनकी image zero vector है, point is clear, rm, जिनकी image zero vector है, वो सब null space create कर रहे हैं, rn के वो सारे vectors, जिनकी image rm में, zero vector नहीं है, वो सब column space generate कर रहे the point is very clear, तो इसलिए rn में जो dimension है n, उसको हमने दो भाग में बाट दिया है, एक में column space की dimension आ रहे है, और दूसरे में null space की dimension आ रहे है, ठीक, clear, ठीक, तो हमको यहीं proof करना है, कि इसकी dimension plus इसकी dimension equal to n, यह हमको proof करना है, मेरे क्यासर, the point is very clear, ठीक है, जहां पर matrix जो है, यह linear transformation को represent कर रही है, समझना आगी बाद, कि इसकी dimension plus इसकी dimension equal to n, यह हमको proof करना है, rank nullity theorem में, ठीक है, चलिए, आने चलते हैं, ओके, अब इस question को देख लेते हैं, और यह और एक next question करने के बाद, फिर मैं आपको rank nullity theorem समझाऊंगा, what is kernel, तो kernel को हम लोग पहले बात कर चुके है, तो find the null space and nullity, तो जब हम null space निकाल लेंगे, तो null space की dimension होती हो, nullity कह राती है, okay, तो let us start doing this question, obviously एक matrix A है, तो यह हर हालत में यह की linear transformation को represent करेगी, कौन से linear transformation को, जो matrix है हमारे पास, वो 4 गुना 5 है, है ना, तो यह जो matrix है, यह एक इस linear transformation को represent करेगी, please try to understand, r5 से r4, clear, इसमें को doubt नहीं, okay, अब जो हम जो null space निकालेंगे, obviously it shall be a sub space of this domain, का sub space होगा, यह भी हम पीछे करके चुके हैं, तो चलिए null space workout करते हैं, तो null space workout करने के लिए, सबसे पहले matrix A को हमको echelon form में लाना पड़ेगा, और हमको देखना पड़ेगा कि linearly independent rows कितनी है, ठीक, तो इस इसमें देखिए, जब भी इस तना से matrix आपको दी गई हो, तो यह जो zero लिखा हुआ है, जिसमें जो पहले element is zero, इसको सबसे बाद में ले लेना चाहिए, और करम रहना चाहिए, सबसे चोटा फिर यह, फिर यह, फिर यह rows को rewrite करते समय, तो मैं rows को rewrite कर देता हूँ, तो इसको मैंने इस तना से लिख लिया है, और अब मैं इसमें row operations लगाता हूँ, ओके, ताकि मुझे ये और ये zero मिल जाए, तो जैसी मैंने ये लगाया, तो मेरे को ये दो row operations लगाते ही, ये मुझे zero मिल गए, ठीक है, अब मैं ये देख रहा हूँ, कि पांच में से चार गया, एक, एक माइनस एक zero, 14 माइनस बारा दो, दो माइनस दो zero, माइनस चार माइनस तीन, माइनस एक, और ये भी माइनस एक माइनस एक zero, और इसी तरह से भी zero हो जाएगा, तो मैं जो अब देख रहा हूँ वो ये है, कि मैं अगर row two और row three का जो difference, अगर मैं उसको reduce कर दूँ रो 4 में से तो रो 4 0 हो जाती है मैं जो कहना चाहरा हूँ वो यह है कि means r4 becomes r4 minus करूंगा मैं इसमें से r2 minus r3 और जो resultant मेरे को matrix बिंती है वो obviously यह है जिसमें 4th row पुरी तरह से 0 हो गई है actually मुझे एक pivot variable यह दिख रहा है एक pivot variable यह दिख रहा है और एक pivot variable मुझे यह दिख रहा है okay try to understand अब हर हालत में मुझे इसके नीचे 0 चाहिए ठीक है तो इसके नीचे 0 लाने का एक तरीका तो यह है कि मैं इस row का मैं 1 बटे 5 निकालूं और इस row का मैं पांच्चे बुणा कर दूँ जो कि मैंने यहां कर रखा है अब obviously मैं जब यहां पर R3 becomes R3 minus R2 करूंगा तो immediately यह मेरे लिए 0 हो जाएगा probably you are getting a find okay clear so this is exactly what I have done correct तो मेरे सामने जो पाइवट वेरेबिल्स हुए एक पाइवट वेरेबिल्स यह हुआ दूसरा पाइवट वेरेबिल्स यह हुआ और तीसरा पाइवट वेरेबिल्स यह हुआ क्यों हुआ यह वाला तो मेरे को जो पाइवट वेरेबिल्स मिले वो मिले तीन obviously जो मेरे को free वेरेबिल्स मिलेंगे जिन से मेरा kernel बनेगा जो मेरे को free वेरेबिल्स मिलेंगे वो होंगे दो तो kernel का जो dimension हुई वो तो 2 हो गई यहीं declare होगी कि kernel की dimension 2 है very simple अब निकालना किया है हमको तो nullity तो हमको मालूम चल गई कि यह it is 2 लेकिन हमें space को create करना है basically हम space को कैसे create करते हैं हम ऐसे vectors निकाल लेते हैं जो spanning vectors होते हैं तो हमको 2 linearly independent vectors चाहिए null space में null space में तो जिसको हम जिसके spanning से हम null space को create कर लेंगे this is the basic principle किसी इसका basic principles null space को create करने का और इस तरह की question मैंने पहले भी आपको कराए हुए है ओके अब एक काम और करते हैं कि यह जो second row है यह second row इसमें से अब हम 4 common निकाल लेते हैं क्योंकि हमारा purpose पूरा हो गया इसको 4 से और इसको 5 से गुना करने का हमारा purpose complete हो गया तो अब इस second row में से हम फिर से 4 common निकाल लेते हैं और जब 4 हम common निकालेंगे तो फिर से वही 5 14 minus 4 minus 3 5 14 minus 4 minus 3 और बाकी नीचे 0 4 1 minus 18 तो 0 4 1 minus 18 तो हमारा जो हमको जो matrix दी गई थी वो ultimately इस form में हमने ले लिए हम इसको और भी आगे हम यहाँ पर 1 भी ला सकते हैं हम इसको और भी reduce कर सकते हैं हम इसको 0 कर सकते हैं हम इन दौनों को 0 कर सकते हैं यह भी कर सकते हैं अब यह बड़ा simple है क्योंकि अगर मैं इहाँ पर इसको 0 कर सकता हूं इसको 0 कर सकता हूं फिर मैं इन दोनों को zero कर सकता हूं तो obviously एक pivot variable मेरे पास यहां से बनेगा यहां से बनेगा यहां से बनेगा तो मेरे पास यह pivot column है वो 3 है और जो मैंने भी आपको बताया था पीछे जो मेरे पास solution space के column है वो 2 है तो null space जो अभी मैं बात कर रहा था उसकी जो nullity है it is equal to 2 अब इसको work out करते हैं ठीक है अब आप देखिए इसमें यह मेरे पास obviously 4 into 5 है यह 5 into 1 है जो मेरे पास variables का जो vector है वो यह है और obviously फिर यह 4 into 1 है तो मैंने nullity निकालने के लिए इसको मैंने इस प्रकार place किया है ठीक है अब यह simple matrix multiplication है तो मैं इसको कैसे होता है मैं नहीं करा रहा हूँ मेरे क्याल से आप सब इससे वापकी face में कोई समस्या नहीं है अब इसको solve करते हैं अब यह 5 variables में 3 equations हैं 5 variables में 3 equations हैं तो obviously अगर मैं देखूं तो मुझे यह बिल्कुल clear cut दीख रहा है कि यह जो है यह मेरे पास free variables है ओके तो यह मेरे पास free variables है फिर से बात establish होती है कि चुकि free variables दो हैं तो dimensional space की दो है अब यह तो free variables है मेरे पास x4 और x5 इसको मैं जो standard basis है उनकी values दूँगा चुकि मैं x4 और x5 दोना free variables हैं उनको मैं कोई भी value दे सकता हूँ तो मैं इसको मैं ऐसे दूँगा एक बार 1 फिर next time 0 x5 में पहले 0 फिर बार तो यह आपके सामने x4 1 x5 0 x4 0 x5 1 और इन values के आधार पर हम x1 x2 x3 की values निकालेंगे इस थरह के हम लोग question कर चुके हैं तो यह जो दो मुझको vector मिलेंगे एक ये वाला और एक ये वाला ये दो vector इस null space को span करेंगे clear? तो अब हम ये दो vectors निकाल लेते हैं nullity हमको मालम चली गई है कि nullity इसकी 2 है अब देखिए दो तरीके हैं मैं आपको दोनों तरीके से समझाता हूँ ये मैंने x4 equal to 1 लिया x5 equal to 1 लिया तो मेरे पास ये पहला set हो गया x4 equal to 0 लिया x5 equal to 1 लिया ये मेरे पास दूसरा set हो गया जब मैंने पहला यानि के x4 equal to 1 x5 equal to 0 लिया तो obviously ये वाली equation इसमें transform होई तो कि x4 1 है 1 आ गया x5 जो है 0 है 0 हो गया x4 1 है तो minus 4 हो गया ये x5 0 है x4 1 हो गया x5 0 है ओके simple अब यहाँ पर मेरे पास x1 x2 3 में यानि तीन variable में तीन equations हैं इन तीन equations को जैसे हम equations solve करते हैं उस तरह से कर सकता हूँ number 1 तरीका या मैं इसको augmented matrix के माति हम से कर सकता हूँ मैं दोनों तरह से करूँगा और मैं सिर्व यही करूँगा ये मैं आपके लिए इसको solve करना मैं आपके लिए homework के लिए छोड़ूँगा आपको दो vector बनाने है तो ये वाला vector मैं आपको बना कर दे रहा हूँ यानि कि basis vector बनाने है दो null space के तो ये वाला vector मैं आपको बना कर दे रहा हूँ दो तरीके से बना कर दे रहा हूँ ये वाला जो vector है ये आपके लिए homework है तो चलिए इसको शुरू करते हैं यानि कि मैं इस सिस्टम को solve करने जा रहा हूँ इस सिस्टम तो जब मैं इस सिस्टम को solve करने जा रहा हूँ तो इसका पहला तो बहुत simple तरीका है इस last वाली equation से obviously x3 is equal to minus 1 upon 4 और यहां से 5x2 is equal to 4 minus 14x3 means 4 plus 14 upon 4 means चार्चक्सोलाच जादा तीस 30 upon 4 means x2 is equal to 6 by 4 means 3 by 2 clear? okay and from here x1 is equal to x2 plus 3x3 minus 1 minus 1 so it is so x2 x2 is 3 by 2 plus 3x3 so x3 is minus 1 by 4 so it is minus 3 by 4 minus 1 equal to 6 minus 3 minus 4 so it is minus 1 upon 4 point is clear यानि ओके and x3 is minus 1 by 4 यह मुझे पहला basis मिल गया पहला basis vector यह है ठीक है दूसरा basis vector इसी तरह से आप निकाल सकते हैं यहां से यहां से जहां पर मैंने x4 को 0 लिया है और x5 को 1 लिया है लेकिन मैं आपको इसी system को एक augmented matrix से हम कैसे solve करेंगे वो भी मैं ही सिखाता हूँ हलांकि इस class के बाद जो next class अब आने वाली है उसमें मैं अब सीधे matrices पर ही जा रहा हूँ matrices पर साथ सा चलता रहेगा चलिए अब इसको मैं augmented matrix की तरह से करता हूँ correct so let us do it okay तो इसकी augmented matrix लिख लेते हैं इसकी जो augmented matrix बनेगी वो बनेगी obviously 1 minus 1 minus 3 ये plus 1 उदर जाके minus 1 हो जाएगा minus 1 it is 0 it is 5 it is 14 this is plus 4 and and this is 0 0 4 and this is obviously minus 1 चुकि plus 1 उदर जाकर minus 1 हो जाएगा okay so ये हमारे सामने augmented matrix है ठीक correct अब मैं इसमें elementary operations लगाता हूँ okay तो सबसे पहले R3 becomes R3 R3 upon 4 so it is immediately 1 minus 1 थोड़ा बार शो रहा आज है न please be here with me okay चुकि आजकल अब रात्रे चल रहे हैं तो please be here with me so okay so it is so okay so it is 0 5 14 4 and then this is 0 0 1 minus 1 by 4 okay अब इसके बाद इसके बाद मैं इसको यहाँ ले लेता हूँ और अपने इसमें row elementary operation लगाता हूँ अब basically मैं इसको 0 कर दूँँगा इसको so r2 becomes r2 minus 14 r3 है न so immediately it becomes 1 minus 1 minus 3 minus 1 0 5 0 30 upon 4 okay okay ठीक okay आपी चलते हैं एक काम और कर देता हूँ कि मैं इसमें इसको 1 कर देता हूँ आप चुकि मुझे इससे 1 करना है तो इसके लिए में r2 becomes 1 upon 5 r2 so this results in 1 minus 1 minus 3 minus 1 0 1 0 5 निकल गया so it is 3 by 2 है न 0 0 1 minus 1 by 4 okay simple okay एक step और रहे गया है उसको भी complete कर लेते हैं तो आगर आप यहां पर भी देखें तो यह आपको x3 equal to minus 1 by 4 मिल रहा है x2 equal to 3 by 2 मिल रहा है यह वाला अब मुझे सिर्फ score इसको 0 करना है okay simple so चलिए let's do it okay अब यह मुझे रिजर्ट पिछली इस स्लाइड पर मिला था यह वाला रिजर्ट okay है ना अब मुझे यहां पर दो row elementary operation लगाने है चुकि मुझे इसको 0 करना इसको तो सबसे पहले पहला row elementary operation है वो है r1 r1 becomes r1 plus r2 so it immediately it is 1 0 minus 3 and it is half and it is 0 1 0 3 by 2 0 0 1 minus 1 by 4 okay और एक मुझे और लगाना है और अब इस बार में इसको 0 करूंगा so r1 becomes r1 plus 3 r3 है ना so it is 1 0 0 and it is minus 1 by 4 and अब complete हो गया question okay and this is 0 0 1 correct so from here from here I have x1 equal to minus 1 by 4 x2 equal to 3 by 2 and x3 equal to minus 1 by 4 जो कि यही values है आप किसी भी तरीके से इन system of 3 linear equations को solve कर सकते हैं मैंने दोनों तरह से आपके सामने किया है okay तो यह हमको 1 basis यह मिल गई है यह आपको homework दी गई है ठीक ओके तो मेरे किया से the point is clear okay चली आगे चले तो यह वाला question हमारा complete होगा what is kernel आप पहले ही पढ़ चुके है और यह मैंने भी आपको निकाल गई दिखाया ठीक है दो तरीके से अब देखिए यह question देखते हैं kernel w of f where f is linear transformation from r4 to r3 और define इस तरह से किया गया है ठीक तो यानि के आप इसको ऐसे समझ लें कि यह r4 है यह r3 है और यह mapping है हमारे पास f ओके और इसमें हमको जो matrix f बनेगी यह matrix बनेगी हमारी obviously 3 गुणा 4 ठीक है ना और यह m यह m है यह n है तो जो matrix बनेगी यह बनेगी 3 गुणा 4 point is clear ठीक है अब इस matrix में 3 गुणा 4 matrix के दो हिस्से होंगी है एक होगा image part जो column space से मिलेगा जो मैंने भी आपको पीछे समझाया एक होगा kernel part kernel part जो हमको free space से मिलेगा यह question है point is clear दीरे दीरे चीज़ें आपको समझ बाजाएंगे सारी इस सरल चीज़ है overall vector space बहुत सरल चीज़ है उसमें भी linear transformation बहुत सरल है जिसमें हर हालत में आपको questions मिलने ही मिलने है civil services में तो चलिए अब यह transformation हमको दिया गया है तो जब भी आपको इस तरह का transformation को दिया गया हो आप कोशिश करें कि आप इसमें x y st या जो भी component आपको दिये गए है उसके लिए आप हर हालत में standard basis का इस्तिमाल करें उसको निकालने के लिए work out करने के लिए standard basis तो फौर्थ डामेशनल इस्पेस में जिए standard basis हैं वह है one zero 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 one zero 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 one and one sorry zero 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 उस गलग तक गया क्या है ओ स्वरी यहां पर one आएगा यहां zero आएगा यह ऐसे very clear so इसका जो transformation हुआ इस वाले का यानि के ऐसे collect देता हूँ में, यह हुआ 1-0, प्लस 0, प्लस 0, प्लस 0, यह हुआ आपका 1-0-0, यह हुआ आपका 1-1, यहां देखते हैं यह हुआ 0-1 प्लस 0 प्लस 0 चुकि y दिया गया है इस बार 1 यह तो y यहां पर है नहीं मैं इसको फिक्ली कर देता हूं तो यह 0 हुआ यहां पर y दिया गया है बाकी सब 0 है तो y 1 है तो मैं सीधे इसको 1 लिख देता हूं ना तो यह हुआ यहां यहां पर हमको s की value 1 दे दी गई है तो यह हुआ 1 ऐसे लिख लेते हैं सीधे यहां वा 2 और यह वा 3 यह तीसरा हुआ और जो चौथा हुआ यहां पर t की value 1 दी गई है तो यह हुआ 1 वाकी सब 0 है यह 1 यहां minus 1 और minus 3 ठीक है very clear इसमें को doubt तो नहीं तो हमको images मिल गई किसकी standard basis की अब हमें निकालनी है जो हमको matrix मिलेगी ओके तो अब हम f कैसे निकालते हैं इसको थोड़ा समझ लेजे कि हमारे सामने यह vector है है तो it is equal to x minus y plus s plus t x plus 2s minus t x plus y plus 3x minus 3t ओके इसको मैं हर हालत में ऐसे लिख सकता हूं जस्त राइं तो अंटरस्टेंड ओके ओके करेक्ट इसमें को डाउट तो नहीं इस तरह से लिख दिया मैंने यानि कि यह matrix है f it is equal to one minus one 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 zero two minus one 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 three minus three correct ओके अब आप यह देखें कि यह matrix मैं नहीं बनाई इस तरीके से और जो मैं यहां बना रहा हूं इस तरीके से यानि कि इसका जो image है इसकी image इसकी image it is equal to यह पहला वेक्टर है one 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 दूसरा वेक्टर है minus one zero one तीसरा वेक्टर है one two three और चौता वेक्टर है one minus one minus three तो अगर आप इस तरह से निकालें जो मैंने भी निकाला हूं या इस तरह से निकालें तो आपको सेम मिलता है या भी one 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 minus one zero one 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 minus one zero one one two three one two three one minus one minus three point is clear तो आप किसी भी तरीके से जो linear transformation को जो matrix से उसको आप work out कर सकते हैं तो मैंने आपको दो तरीके बताए तो point is very clear एक तरीका मैंने आपको बताए standard basis लेकर यह वाला और दूसरा तो बहुत simple है दूसरा को मैंने इसको components में तोड़ लिया इसको यह जो दिया गया है और मैंने इनको matrix multiplication की form में रख दिया अब जाएं जैसा करना चाहें हमको f मिल गया है अब मुझे इसका column space और kernel निकालना है ठीक है तो column space और kernel निकालने के लिए जो सबसे जरूरी है कि हम इसको echelon form में लेकर आते हैं ठीक है तो echelon form में लाने के लिए r2 becomes r2 minus r1 मैं आगे बढ़ने से पहले आपको अगर नहीं समझना आया तो प्लीज थोड़ा सा वीडियो repeat कर लिजे कि f निकालने के लिए यह जो हमको कॉलम space और करनल निकालना है तो र2 becomes r2 minus r1 and r3 becomes r3 minus r1 so f is equal to 1 minus 1 1 1 it is 0 it is 1 it is 1 it is minus 2 it is 0 it is 2 2 and it is minus 4 it is very simple and r3 becomes r3 minus 2 r2 so f is 1 minus 1 1 1 0 1 1 minus 2 and it is 0 it is 0 0 0 इसके आगे आप इसको और ज्यादा इसकी रोस को 0 नहीं कर सकते हैं ठीक है so इस f matrix जो basically 3 गुना 4 matrix है इस matrix में मुझे linearly independent दो रो मिली है linearly independent नमबर ऑफ रोस हैं दो ओके तो free variables की संख्या दो कैसे बहुत simple थी चीज़ यह है कि चुकी आपको जो linearly independent rows 2 मिली है इसका मतलब इस matrix का जो rank है दो है इसका मतलब इसमे linearly independent column भी दो है और जो बाकी जो दो column बचेंगे वो free variables की column होंगे इसनी हमारे पास free variables is equal to 2 point is very clear linearly independent rows दो है इसनी linearly independent column भी दो है लेकिन column कुल में लाकर 4 है तो जो बाकी जो दो column है वो free variables के column है ओके ओके अब इस matrix को इस matrix को मैंने यहां इस तरह से लिख लिए है same matrix है 100 पहला column 100-110 दूसरा column-110110 तीसरा column 110 और 1-20 अब मैं आपको कुछ इंट्रेस्टिंग चीज़ समझाने जा रहा हूं प्लीज द्यान से समझेए ना आये तो मुझे message कीज़े अब यह जो पाइवर्ट्स है यह या तो पहले और दूसरे column में है इस matrix के या पहले और तीसरे column में कैसे तिकिए just write to understand here I am getting one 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 तो immediately यह zero हो जाएगा यह बन रहा जाएगा या r1 को r1 minus r2 करना होगा तब यह zero हो जाएगा तब मुझे यह मिलेगा तो मेरे पास पाइवट कॉलम या तो यह और यह है या यह और यह है ओके मैं अपनी सुविधा के लिए पहले दो कॉलम को मैं पाइवट कॉलम लोगा obviously बात की दो कॉलम free variables वाले कॉलम होंगे इसको मैं भी आपको समझाता हूँ अब आप यह देखिए कि इसी को मैंने जब मुझे free variables वरकाउट करने हैं तो मुझे हर हालत में ax बराबर zero लिखना चाहिए अभी आपको दिखान होगा मैंने इसी क्लास में आपको यह समझाया है कि करनल वरकाउट करने के लिए हमको हर हालत में image set में zero vector पर सारी mapping चाहिए domain के vectors की यानि कि यह domain है तो इसके vectors की जो mapping है वो जिन vectors की mapping zero vector पर है वो सारी वेक्टर जो है वो kernel के set का या kernel के space का निर्मान करते हैं तो मुझे ax बराबर zero रखना होगा जो मैंने रख दिया है यह मैंने आपको कुछ classes पहले भी समझाया तो मैं इसको solve कर देता हूँ x क्योंकि मुझे अब ही क्या करना है कि basis निकालनी है free variables के लिए ठीक है ना देखिए मैंने images की जो basis है वो तो निकाल ली है यह और यह यह basis है images के लिए images के लिए अब मुझे kernel के लिए basis निकालनी है ठीक है ना तो मैं इसको solve करूँगा तो x minus y plus s plus t बराबर zero and y plus s plus s minus 2t बराबर zero obviously s and t are free variables जो हमने यहां लिए थे है अगर मैं इस column को और इस column को private variable लेता तब मेरे पास यह free variable होता यानि कि मुझे s को पहले लिखना पड़ता y को बाद में लिखना पड़ता तब मैं लिखता s plus y minus 2t तब y और t free variables होते हैं इससे कोई फ़रक नहीं पड़ेगा ठीक है ना ओके simple तो यह मेरे पास free variables हैं अब मैं basis create करता हूँ kernel के लिए तो मैंने आपको तरीका पहले भी समझाये हुआ है बहुत simple तरीका है आप उसी तरीके से कीजिए वही तरीका मैं करने जा रहा हूँ तो मेरे पास चुकी s और t free variables है तो मैं एक बार s को 1 t को 0 रखूँगा फिर दूसरी बार s को 0 और t को 1 लिखूँगा तो जब मैं s को 1 लिखता हूँ और t को 0 तो पहली equation मुझे देती है x minus y plus 1 equal to 0 और दूसरी equation मुझे देती है y plus 1 equal to 0 s1 है t0 है तो y is equal to minus 1 and जैसे ही y minus 1 हुआ तो minus 1 minus 1 plus 1 हो गया और यह minus 2 हो गया ओके नेक्स टाइम आई टेक s बराबर 0 y is t is equal to 1 तो यह हुआ दूसरी बार x minus y s 0 plus 1 equal to 0 यह तो पहला हो गया और इसमें दूसरे वाले में दूसरा equation हुआ y s 0 है t minus 2 यानिके y बराबर 2 और जब y बराबर 2 तो minus 2 plus 1 minus 1 यानिके x बराबर 1 यानि मेरे पास जो basis बनी basis किसकी कर्नल की कर्नल की जो basis बनी वो बनी minus 2 minus 1 1 0 1 2 0 1 यानि कि जो कर्नल जो होगा वो इससे span होगा clear और जो image span हो इमेज का जो span होगा वो होगा 1 0 0 and minus 1 1 1 इन दो कॉलम से है ठीक अब मैं आपको यह और इंट्रेस्टिंग चीज बताता हूं जनरल यह आपको किताबों में नहीं मिलेगी देखिए यहां से बड़ा clear है इस जगह से कि जो spanning की जो vectors है जो span कर रहे है image को वो थ्री dimensional के हैं देखिए इसमें तीन component है एक दो तीन obviously क्योंकि हमारी जो image है वो इसका subset है किसका subset है इसका यह मैं भी आपको समझा चुका हूं लेकिन प्रूफ बात में करूंगा और अगर हम बात करें kernel की यह kernel की spanning है अगर हम kernel की spanning देखें तो दो vector से हो रही है तो यह जो दो vector है यह R4 के है देखिए इसमें चार component है तो यह R4 के है obviously kernel is a subspace of this thing यह भी आप check कर सकते हैं जब आप answer निकाले मैं repeat कर रहा हूं कि मैं आपको कुछ चीजें ऐसी समझाने की कुछिश करता हूँ जो अलने था आपको किताबों में नहीं मिलती है तो point is very clear ओके अब obviously इसकी भी dimension दो दो vectors है इसकी भी dimension दो 2 plus 2 equal to this 4 तो rankality theorem भी established होती है जो मैं भी आपको इस question के बाद मैं आपको explain करने जा रहा हूं तो यहां पर भी आपके पास दो vector है जो span कर रहा है इमेज को और यहां पर भी आपके पास दो vector है जो span कर रहा है करनल को 2 plus 2 equal to 4 and this is 4 point is clear okay so now we may move to the we may move to explaining the the theorem rank nullity theorem okay let us start okay अब जो सबसे important theorem है linear transformation की the rank nullity theorem उसको थोड़ा समझते हैं और मैं भी theorem पे या theorem की wording पर नहीं जा रहा हूं मैं सबसे पहले आपको यह समझाना चाहता हूं कि rank nullity theorem कहती क्या है बिना कोई भी उसमें technical शब्दों का इस्तेमाल किये विए पहले तोड़ा समझ लेते हैं कि basics क्या है rank nullity theorem के okay देखिए linear transformation अगर वो rn से rm है यानि कि यह मेरे पास एकी space है जो n dimension का है और यह मेरे पास space है जो m dimension का है और यह मेरे पास transformation है यह transformation हर हालत में matrix A से represent होता है है तो यह linear transformation इस matrix से represent हो रहा है जो obviously order m-n की है जहां पर जो n है वो dimension है domain की और जो m है वो dimension है range की यह हम पहले कर चुके हैं अब यह जो matrix बनी है यानि कि यह वाली matrix बनी है यह यह m-n order की है इसमें दो space समाहित है this contains two spaces लेकिन आगे बढ़ने से पहले यह जरूर ध्याम रखें कि इस matrix को echelon form में ले लिया गया हो और इस तरह की exercise हम लोग पहले भी कर चुके हैं तो चलिए अपनी बातचीत पर वापिस आते हैं और कौन-कौन से space सबसे पहले column space for example यह इसके कुछ column मिलके column space बनाते हैं जिसको हम kernel बोलते हैं जो आका पढ़ चुके हैं ठीक है न तो दो तरह के space होगा है तो point is very clear ठीक इसमें कोई doubt थो नहीं अब यह जो column space की जो यह हम पहले हम बात कर लें अगर kernel की dimension r है तो इसको हम nullity बोलते हैं यह भी हम देख चुके हैं यानि कि इसकी इसकी जो dimension यानि number of linearly independent but spanning vectors हैं इस vector space में या number of free variables हैं आप ऐसे भी कह सकते हैं तो basically वो dimension of kernel यह dimension of null space बताते हैं जिसको हम nullity बोलते हैं इसको हमने माना r point is clear इसको हमने माना r ठीक अब यह चुकि m गुणा n matrix है इसका मतलब यह है कि domain का dimension है n है तो remember please remember कि बाकी जो column बचे obviously वो n minus r है यह total column इसमें n है जिसमें से r number of columns चले गए solution space में या null space में तो बाकी जो column बचे जिनकी संक्या n minus r है इसको obviously यह जो n minus r number of columns है यह बनाते हैं column space clear यह column space बना रहा है ठीक और यह जो column space है इसकी dimension n minus r है basically यह इस matrix का rank है मतला you must understand the difference between the rank and the dimension तो जब मैं शब dimension बोलता हूँ obviously मैं किसी vector space की बात कर रहा हूँ और जब मैं rank बोलता हूँ तो मैं किसी matrix की बात कर रहा हूँ ठीक ना और जब मैं rank बोलता हूँ किसी matrix के लिए for example मैं n minus r बोल रहा हूँ यह यह छोटी छोटी चीज़े है लेकिन आपको clear होनी चाहिए ठीक तो this point is clear तो rank nullity theorem बहुत simple है वो यह बोलती है कि n minus r plus r equal to n that's all जिसको मैं भी आगे proof करूँगा और बहुत simple तरीके से okay the point is clear यानि कि मैं फिर से बहुत साधानार शब्द में बोलता हूँ कि rank a obviously इस matrix का rank जो कि n minus r के बराबर होगा plus nullity यानि कि इसका dimension equal to number of columns number of columns यह मैंने अभी आपको बताया ठीक है ओके और nullity हम कैसे निकालते हैं यह हम अभी पीछे questions में भी करके चुके हैं हम इस प्रकार से nullity निकालते हैं यहां पर हमको free variables मिलते हैं जिनसे हमको nullity मिलती है okay the point is clear ठीक अब इसी slide को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ और एक line मैं इसमें और add कर रहा हूँ कि मैं फिर से linear transformation की बात कर रहा हूँ तो obviously जब linear transformation है तो images की हम बात करेंगे a का column space जो भी बने okay the point is clear दूसरी चीज जो मैं आपको शुरू में बोल रहा था कि जो image का जो space बनेगा वो इसका सब space होगा okay ठीप चलिए अब आपको थोड़ा सा यहां पर हो सकता आप यह सोच रहे हो कि image of a is precisely the column space of a का मतलब क्या है तो जिस तरह से nullity ax equal to y इस equation से निकलती है हम जब rank की बात करते हैं number of private columns of matrix a की बात करते हैं तो वो इस equation से निकलती है ax equal to b okay remember तो मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं कि कैसे की यह actually यह मैंने इसको इस तरह से लिख लिया और थोड़ा सा इसकी भी आपको यह समझा रहा हूं कि इसका application बहुत जल्दी matrices में होने वाला है जब हम system of linear equations को solve करेंगे okay अब यह हमारे पास matrix a है यह vector x है और यह vector b है okay the point is clear अब मैं कह रहा हूं कि यह जो system है यह वाला जो आप system देख रहा है यह वाला this is solvable if and only if the vector b lies in the column space of a यानि यह वाला जो vector है यह जो column vectors है इनके space में अगर यह vector lie करता है तब इस system of linear equations का solution हमको मिलता है ओके थोड़ा सा समझ लेते हैं कैसे बड़ी simple सी बात यह है कि यह जो b1 है basically यह linear combination है इस तरह से देखिए a11 x1 a12 x2 and so on so on a1n okay और xn equal to b1 point is clear तो यह वाला जो vector है यह इन सब का जो यह जो x1 x2 up to xn है इनका एक linear combination है okay this point is very clear simple और यहां से आपको यह बात भी clear होती है कि यह वाला जो vector जो आपने यह जो b1 vector है यह वाला obviously यह range में है obviously क्यों क्योंकि यह इनके linear combination से बनाया है तो basically इसका यह mapped vector है point is clear अब हम यह जान रहे हैं कि यह वाले जो column है यह private columns है इसका मतलब बाकी जो columns है इसका मतलब बाकी जो column बचे यह सब dependent है और यह सब इसके linear combination के रूप में लिखे जा सकते हैं इसलिए इन columns के जरीए हमको free variables बिर रहा है this point is very clear इसका मतलब यह हुआ कि यह जो vector b1 है यह वाला vector b1 obviously चुकि इस linear combination से बना है तो हर हालत में यह column space में ही lie कर रहा है अगर lie नहीं कर रहा होगा तो obviously यह बराबर b1 होगा ही नहीं और हमको इसका solution नहीं मिलेगा the point is very clear तो मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ गया होगा कि यह जो rank है basically rank हमको इस number से मिल रहा है कि number of independent columns कितने है so this rank a it is basically number of private columns कहां पर use हो रहे है ax equal to b main ओके और दूसरी बात यह भी है यह भी मैंने यहीं लिखा है हलांकि इस का स्तेमाल matrices में होगा कि दूसरे शब्दों में rank matrix का इस matrix का rank obviously in vectors की संक्या से मिलेगा जो linearly independent है okay तो यह जो rank है matrix का इस matrix का और अगर हम इसमें एक augmented matrix बना लेंगा मैं matrices में लेकिन obviously augmented matrix यह है when this is club with this matrix point is clear तो इस matrix का rank और augmented matrix का rank same होता है इसका मतलब यह है कि यह linear combination के कारण यह vector create हो रहा है यह वाला और सिर्फ और सिर्फ तभी हमको system of linear equations यह system of linear equation मिला हुआ है इसकी consistency स्थापित होगी establish होगी तो point is clear मैं आपको सिर्फ एक बार छोटा दा फिर से repeat कर देता हूं कि ax equal to 0 से हमको मिलता है solution space या kernel और ax equal to b से हमको मिलता है image space तो चीजें थोड़ी सी हो सकता भी तक आपको complex लग रही होंगी लेकिन मेरे ख्याल से अब समझ में आने लगेंगी और मैं बहुत ध्यान रखता हूं कि छोटी छोटी चीजें आपको बताई जाएं क्योंकि मेरे चैनल का और course का नाम ही है yes 400 plus मैं बार बार बोलता हूं कि 500 में 400 plus लाना mathematics में कोई खास तो नहीं कहना चाहिए है मतलब मुश्किल नहीं है यह तो नहीं कहना जी है खास मुश्किल नहीं है मुश्किल नहीं है अगर आप छोटी छोटी चीजों को याद रखेंगे और खास तोर पे आप कुछ strategy बना लेंगे जिस पर मैं बहुत जल्दी किसी आने वाले एक lecture में बात करने जा रहा हूं क कि strategy क्या रहे लेकिन strategy का सबसे important point ही है कि आपको vector space यानि कि linear algebra overall की बात कर रहा हूं जरूर clear होना चाहिए और कोशिश इस चौधा lectures हो चुके हैं आज चौधा चलना लेक्टर space पर कोशिश यही है कि आपको इसमें पूरी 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 लेक्रिश्पेस में पूरी पूरी clarity मिले और आपके सारे डाउट्स clear हो जाए okay चरी बाग चलते सिंपल चीज आपको यह याद रखनी है कि यह जो image of A है यह column space है A का और जो kernel है वो null space है A का where A is the matrix transformation matrix okay clear चली अब theorem की तरफ धीरे धीरे बढ़ते हैं कि यह फिर से transformation में यह हमारी matrix है linear transformation में ओके और हम इस तरह से इसमें यह एन स्पेस है एन डाइमेशनल सोरी यह एम डाइमेशनल है ठीक है न अब यह फ्री वेरिबल से जो space बनेगा यानि मैं आपको फिर से थोड़ा सब्रीफ कर देता हूं कि यह जो यह यह डोमेन है यानि के आर एन इसमें यह सब जो vector से इनकी image a की है and that is zero vector zero vector यानि के यह यहां से आएगी यानि solution space यह null space इसको हम करनल बोलते हैं और इस set को इस set को मैंने u माना और इसकी dimension मैंने आर मानी यह मैं अभी आपको पहले में समझा कर जो हूं इसकी dimension मैंने आर मानी जो image set है जो पाइवट वेरिबल से बनेगा यानि कि जो column variable जो column space से बनेगा पाइवट वेरिबल से बनेगा इसको हम u dash लिखेंगे यू dash यह u लिखा गया है यह u dash लिखेगा और हमें सिर्फ यह प्रूफ करना है यह प्रूफ करना है रेंक प्रूफ करना है कि अकर इसकी dimension null space की dimension r है तो जो image है इसकी dimension हमको n-r प्रूफ करनी है that's all यानि यानि kernel की dimension प्लस image की dimension equal to n अब जब मैं इसको n-r मुझे यह प्रूफ करना है कि यह dimension है इसकी u dash की अच्छा u dash कैसे बना है यह भी मैं आपको फिर से याद दिला देता हूँ कि यह मेरे पास vectors है यह domain है domain और ये मेरे पास range है ये मेरे पास range है इसका mapping ये है इसकी mapping ये है इसकी mapping ये है तो ये जो set बन रहा है जो sub space बन रहा है ये वाला इसको हम image बोलते हैं point is clear? तो इसकी जो image की dimension है वो n-r है अगर मुझे image की dimension n-r proof करनी है तो मुझे दो चीज़े proof करनी पड़ेंगी कि ये जो n-r vectors है ये span करते है image set को number 1 span करते है number 2 they are linearly independent सिर्फ दो चीज़े proof करनी है जो मैं आपको इसी theorem में मतलब आगे मैं आपको proof करना जा रहा हूँ बहुत सरल तरहीक से proof करेंगे और मैं तो आपको समझाई रहा हूँ मेरे क्याल से आपको आज ही समझ में आएगा लेकिन मेरी फिर भी आपसे इलता है request है गुजारिश है कि आप इसको एक बार अपने आप करके ज़रूर देखें और एक बार नहीं बार बार देखें क्योंकि अभी तो recently यह नहीं आई है एक्जाम में लेकिन एक्जाम का कोई भरोसा नहीं और अगर यह आएगी भी तो obviously 20 marks की आएगी तो आपके हाद से 20 marks जाने नहीं चाहिए है न जब हम 400 plus की बात करते हैं mathematics में तो हमको एक एक छोटी छोटी चीज़ पर concentrate करना होता है इसलिए मैं आपको इसा बहुत छोटी छोटी चीज़े हैं वो मैं आपको पढ़ाता हूँ चलिए तो इसको अब मैं प्रूव करता हूँ एंड एंड इमेज स्पेस इस सभी स्पेस ओफ रेंज ओके क्लियर तो वही जो मैंने आपको पीछे बताया था उसको थोड़ा था डाइग्राम बनाकर ताकि कुछ आपको और चीज़ें बहतर समझ में आए seeing is believing मैं तस्वीरें इसनी हैं बनाता हूँ ग्राफ इसनी हीचता हूँ कि इससे चीज़ें आपको याद रहती हैं अभी मैं बहुत जल्दी आपको शुरू करने जा रहा हूँ linear programming paper 2 के लिए LPP with simplex तो आप देखेंगे कि उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा graphs मिलेंगे देखने से चीज़ें याद रहती हैं एक basic motto है है ना चलिए तो अब मैं आपको इसका statement देता हूँ यह theorem 79, 82, 83, 87, 92, 98 में आ चुकी है कुछ नहीं कह सकते कि repeat ना हो जाए तो इसको ध्यान रखिए define the rank and nullity of a linear transformation तो यह आप जानते हैं यह आप define कर भी सकते हैं rank and nullity of a linear transformation को अब जो theorem है वो यह है कि V and W are finite dimensional vector spaces over a field and T is the linear transformation of V into W तो यह V है और यह हमारा W है तो वो यह कहता है कि और यह हमारा transformation matrix है T तो वो यह कहता है कि इस matrix का rank rank यानि column space चीक ना? इस matrix का rank plus इस matrix की nullity इस matrix की nullity and nullity means solution space okay और दोनों का total dimension of V dimension of V अब मैं इस चीज़ को dimension of V क्यों इसको में एक और आपको बहुत simple तरीके से समझाता हूं इसी को furtherance में just see this thing कि linear transformation हमारा यह है यह जो linear transformation T है इसके लिए obvious एक matrix होगी A और वोगारी matrix यह रही और मिश्चे तरुप से यह matrix M गुणा N है है ना? correct अब यह जो matrix A है यह M गुणा N है obviously इसके साथ V multiply हो रहा है vector तो V vector हर हालत में N गुणा P होगा compatibility matrix multiplication के लिए जरूरी यह है कि यह दोनों बराबना तो यह जो vector है यह N गुणा P होगा the point is clear यानि कि इस vector में इस vector में जो number of rows होगी वो N होगे यानि हर vector के जो components होगे वो N components होगे मतलब आप इसको ऐसे समझे ले sum V1, V21, V21, and VN1 तो यह जो components है obviously यह N components है इसका मतलब कि यह जो vector V है यह N dimensional है point is clear? इसमें कोई doubt तो नहीं है now it is equal to this vector space M going on P okay तो इसनिए यह वाला जो vector है इसनिए N dimensional space है जो मैंने भी आपको कारूँ समझाया ठीक है? तो मेरे खाल से अब आपको यह rank nullity floor of value statement है समझ में आ गया है और चलिए इसको approve करना शुरू करते हैं इसको 98 में दूसरी तरीके से पूशा गया कि let A be M going on matrix यानि कि T की जगे A है तो यह M going on matrix है show that sum of the rank and nullity of A इसकी जो rank and nullity है वो उसका जो sum है वो N होगा simple N इसनिए होगा क्योंकि यह जो N है यह obviously dimension है dimension of domain of linear transformation ठीक है simple चलिए इसको approve करते हैं approve करने का तरीका बहुत सरल है मैं यहां पर आपको एक छोटा सा बताना चाहरा हूँ कि मैं कैसे approve करूँगा मैं यह जानता हूँ कि यह वाला जो sub-space है जो kernel है यह वाला जो sub-space है यह मुझे मालूम है कि प्रूफ कर चुका हूँ मैं कि यह kernel जो है इसका sub-space है आप strategy समझ लेजे तो इससे आपको आगे question करने में असानी रहेगे तो यह kernel इसका sub-space है किसका? RN का यानि कि V का इसका sub-space है तो obviously अगर यह sub-space है इसका मतलब यह कि इसके अपनी एक basis है इसके अपनी एक basis है अब इसको मैंने यू माना है अभी आपको ध्यान होगा पिशले दो दिन स्लाइट पर और यह वाला जो सब-space images का इसको मैंने यू-डेश माना है तो अगर मैंने इसको यू माना है तो मैं इस यू में just right to understand मैं अभी बहुत ही raw terms में आपको बता रहा हूँ लेकिन मैं आपको पूरा solve करके दूँगा कि इसकी जो basis है यू की यानि के basis of you where you is गर्नल ठीक है ना ये हमने मान ली चुकि हमको मालुम है कि इसकी जो dimension है आर है तो हमने इसकी basis मान ली say you one you two you are simple simple अब मैं ये भी जानता हूँ कि किसी sub space की जो basis है मैं उसको extend कर सकता हूँ उस vector space की basis बनाने के लिए जिसका किये sub space है तो मैं इसको extend कर दूँगा मैं इसको extend कर दूँगा extend करते ही ये इस vector space की basis हो जाएगी rn की basis हो जाएगी फिर मैं इसकी मैपिंग करा दूगा और मैपिंग कराने के बाद जो मुझे जो resultant मिलेगा जो मुझे परिणामी vectors मिलेंगे यहाँ पर, यहाँ पर मुझे सिर्फ यह प्रूव करना होगा they are linearly independent and span image ओके, simple, चलिए अब शुरू करते हैं ओके, तो अब यह तो बात अभी हम करके चुके हैं कि यह जो हमारा vector space है यह जो image space है यू डेश इसको हमें प्रूव करना है इसकी dimension n-r और यह भी हम बात करके चुके हैं कि basis of u अगर हमारा यह है यानि कि इसका basis तो हम इसके basis को इस पूरे vector space के लिए basis ताही इसको मैंने extend कर दिया है v1, v2 up to vn-r तो इसमें जो basis है total n-vectors है इसलिए हैं क्योंकि इसकी जो dimension है obviously n-dimensional vector space है इसलिए हैं चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं अब obviously चुकि यह देखिए इस चीज़ को कि यह जो basis है यह kernel की जो basis है इस kernel की इसकी जो image बनेगी इस transformation के जरिए वो सारी image zero vector होगी क्योंकि यह kernel को belong कर रहा है ओके तब point इसके लिए इसलिए all tui shall be zero इसको you must note it down क्योंकि इसका एक special role है clear? मेरे ख्यास समझ में आ गया होगा और यह हमने vector यह हमने basis बनाया था vector space v का पिछली slide में तो अगर मैं इसकी mapping निकालूंगा इसकी mapping तो suppose यह b है तो obviously tu1 आएगी tu2 यानि के tu1 आएगी tu2 आएगी up to tur आएगी लेकिन यह सब zero होगे यह सब zero होगे इसके कारण तो actually इसकी जो mapping होगी इसकी जो mapping होगी इसको मैं b कहूंगा it shall be tv1 क्योंकि v1 की tv1 हो जाएगी very clear यह tv2 होना था sorry it is tv2 and up to tvn-r very clear ठीक तो यह mapping होगी v की obviously actually यह basis की mapping इसमें convert हुई इसमें हमारी theorem प्रूव हो जाती है अगर हम इसको यह दिखा दें कि यह basis है image u dash की यानि के इस vector space की है अगर यह इसकी basis है हमारी theorem प्रूव है क्यों प्रूव है क्योंकि इसमें n-r vectors है n-r vector इसमें है r vector इसकी basis में है n-r plus r equal to n तो हमारी theorem प्रूव होती है तो इसको basis दिखाने के लिए हमको दो काम करने है कि actually सबसे पहले it generates the vector space the vector space काई सा है u dash it generates number 2 it is linearly independent क्योंकि generate number of linearly independent vectors से ज्यादा vectors भी generate कर सकते है तो इसको प्रूव करने के लिए हम ऐसा करते है यह वही है जो मैंने अभी तक आपको पढ़ाया है तो मैं जो आपको समझाने जा रहा हूँ उसका पूरा write-up मैंने आपको दिया हुआ है तो यह वही है जो मैंने अभी तक आपको पढ़ाया ठीक चलिए अब आगे चलते हैं इसको generate करवाते हैं हम यह presume करते हैं कि इस vector space v में एक vector v है चोटा v है ध्यान रखिए ठीक है ना और इस vector space w में हमारे पास यह image space है जो u dash में और हमने इसमें एक vector माना इसको ध्यान रखिए यह capital U है हमने एक छोटा u dash जो थोड़ा अलग कर देना चाहिए था मुझे ध्यान नहीं रहा ओके यह हमने इसमें एक vector माना यह वाला जो vector है यह हम मानते हैं कि यह इसकी image है यानि कि T V equal to U dash where V is a member of capital V and U dash is a member of capital U dash ओके ट्यार तो चुकि हमको इस vector space V की basis मालूम है ओके तो हम इसको इस वाले vector को इस वाले vector को हम हरा आलत में ऐसे लिख सकते हैं okay clear क्योंकि है U1, U2 up to UR V1, V2 up to V and minus 1 was the basis of vector space V के लिख सकते हैं बिल्कु क्लियर ओके अब अब आवियसली टी वी बराबर टी एवन यूवन सो मैं सारा नहीं रिख रहा हूँ ओके क्लियर इसका मतलब यह हुआ लीनेर ट्रांस्फरमेशन का जो डेफिनीशन है उसके हिसाब से लेकिन यह सारे टी यूवन अब टी यूवन अब टी यूवन शैल भी जीवो पहली वाली स्लाइब में बात हुए है इसनी है इस टी वी इस एक्वल टो बी वन टी वी वन पलस बी टू टी वी टू सो ओन सो ओन बी एन माइनस आर टी वी एन माइनस आर पॉइंट इसका मतलब यह है कि यह जो टी वी है यानि यह वाला वेक्टर एक Lahis ब्रू अधिर एक लीनियर कॉम्बिनेशन है टी वी वन का टी वी, टू अपटू टी वे एना र, इसका मतलब यह है कि हमने जो, यह जो, जिसको हमें बेसिस प्रूफ करना है यानि कि, टी वी, वी टू अपटू टी वी एनार यानि कि यह, इसका मतलब यह है कि यह generate कर रहा है किसको u dash को, ओके, एक point complete हो, अब हम यह prove करते हैं कि जो b है यह linearly independent है, ओके, suppose, for some scalars cj, यानि कि यह scalars है, we have c1, suppose, मान लिया, मैं जैसे ही proof करूँगा कि यह जो linear combination दिया हुआ है, इसका एक मातर solution, all cj are equal to 0, this is the only solution, इसका मतलब यह है कि linearly independent है, point is clear, ज्यानि कि cj की 0 के अलावा कोई और value exist नहीं करती है, the moment I prove it, the same moment I prove that, that, these vectors, this, this, all these vectors are linearly independent, तो मुझे यह proof करना है कि all cj are equal to 0, okay, let us do it, अब linear transformation के definition से, okay, फिर से linear transformation के definition से, okay, इसका मतलब क्या हुआ, चुकि यह mapping है, t लगा हुआ है, so this is a mapping, किस vector की mapping है, इस vector की mapping है, इसका मतलब यह वाला जो vector है, यह kernel को belong कर रहा है, क्योंकि उसका जो mapped vector है, उसका जो mapped vector है, ये वाला ये वाला पूरा इसका मतलब ये वाला जो वेक्टर है ये करनल को बिलॉंग कर रहा है मैं रहा है जदा पॉइंट इस के लिए तो मैं हर हालत में इस वेक्टर को करनल की जो हमने बेसिस मान रखी है u1, u2, up to u r उसके एक linear combination के रूप में लिख सकता हूँ it is equal to some for some d j d1 u1 plus d2 u2 plus dr u n minus r एक लाइन लिखने भूल वे आ हूँ मैं लिख देता हूँ इसका मतलब ये है दा वेक्टर c1 v1 up to cn minus r vn minus r belongs to ये आपको जरूल लिखना है करनल ठीक, now this is equal to this is बराबर इसका में ट्रास्पोस कर देता हूँ so it is d1 u1 plus d2 u2 d यहां पर n minus r होना था ध्यान रटा हूँ यहां पर r होना था इस चेगे इसको मैं कर देता हूँ this is not n minus r चुक्की r vectors है करनल की बेसिज में so it is only r so it is dr u r minus c1 v1 minus minus c okay now theorem is complete but we know that यह u1, u2 up to u r v1, v2 up to vn minus r यह basis है किसकी vector space v की vector space v की basis है इसका मतलब linear and independent है okay इसका मतलब यह है कि यह सारे coefficients 0 है d1, d2 यह आपको लिखना पढ़े है मैंने अपने solution में लिख रहा है means all dj and all sum cpr equal to 0 the only solution we have got solution क्या है कि यह भी 0, यह भी 0, dr भी 0, c1 भी 0 यह सारे coefficients वह हैं वो 0 है इसका मतलब यह हुआ कि यह सारे coefficients यह यहाँ पर c1 से लेके cn and minus r तक common 0 हो गया है so it is 0, it is 0, it is 0 इसका मतलब इस linear combination में तो यह जितने भी coefficients हैं इन vectors के लिए हैं वो सब 0 हैं 0 है इसका मतलब यह है कि यह सारे vectors tv1, tv2, up to tv and minus r all are linearly independent so this is also proof this way the theorem is proof मैंने आपके लिए इसको लिख रखा है यह बिल्कुल वही है जो मैंने भी आपको पराया है और इसके बाद यह दूसरा part है तो यह दोनों parts मैंने लिख रखे हैं आपके लिए ओके ठीक है चलिए आपला देखते हैं show that the mapping this is the mapping is a linear transformation find its nullity तो linear transformation दिखाने के लिए आपको दो चीज़ें दिखानी होती है पहली चीज़ क्या दिखानी है पहली चीज़ आपको यह दिखानी है दो vectors u और v के लिए t u plus v equal to t u plus t v और दूसरी चीज़ आपको क्या दिखानी है for some scalars c you must have this relations established इन दोनों को हम टलब करके ऐसे भी कर देते है where c and d are scalars okay तो इस तरीके से मैं इसको solve करने जा रहा हूँ भी आपके सामने अब आप यह देखिए कि सबसे पहले तो मैंने इसकी matrix create कर ली matrix create करने के दो तरीके मैंने आपको बताये थे linear transformation के जो matrix create की जाती है वो तरीका एक तो यह है कि आप इसकी जगे आ standard basis standard basis लेके उसकी mapping निकाल ले तो इस मामले में standard mapping क्या होगी वो होगी ये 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 standard basis होगी है ना तो आप इसकी mapping निकाल ले तो जो mapping बनेगी वो आपके लिए matrix देदेगी एक तरीका मैं करा चुका हूँ इस तरह का question इसी class में दूसरा दरीका simple matrix multiplication का है कि मैंने इसको इस तरह से लिख लिया इसको इसको मैंने इस तरह से matrix multiplication group में लिख लिया so this is the matrix so this is ax तो मुझे a u plus b निकालना यू को मैंने मान लिया x1 x2 x3 xyz था ना तो मैंने उसके जो component वह x1 x2 x3 मान लिया वी को मैंने y1 y2 y3 मान लिया मुझे ये प्रूफ करना है तो ये प्रूफ करना बहुत असान है मैं एक मैं कर दे रहा हूं ये मैं आपके लिए homework छोड़ रहा हूं a of c u ये वाला point ये वाला ये मैं आपके लिए छोड़ दूँगा तो इस में मैंने vector को इस vector को मैंने c से multiply कर दिया है बल्कि होई गया आपके सामने sorry homework भी नहीं छोड़ा है तो मैंने c common निकाल दिया यहां से c पीछे आ गया so it is c a u तो ये establish हो लिया इस तरह से ये मैं कर देता हूं so it is okay okay एंड फाइनली okay matrix हो गए यह और इसको मैं तोड़ दूँगा अलग अलग okay correct एक तो यह हिस्सा हो गया और दूसरा मैं नैसे तोड़ दिया करेक्ट ओके so it is a sorry a u plus a b proved तो यह question हो गया अब इसकी nullity में निकाल देता हूं इसकी nullity और basically nullity पूछा है लेकिन मैं आपको इसमें जो null space बनेगा वो किस से span होगा वो एक्टरस भी में निकालके हलांकि स्थाना के मैंने questions पहले कराये हुए है I just repeat ताकि आपको और चीज़ें clear हो जाए तो मैंने कर रखाये आपके लिए तो मुझे चुकि private column create करने हैं तो मुझे इससे 0 बनाना है और सबसे पहले इससे 0 बनाना है तो जो elementary row operation लगेंगे यह दो लगेंगे तो यह दो elementary row operation लगा के मैंने इसको 00 कर लिया और finally यह वाली जो row है यह जो third row है यह इसका minus one multiple है तो मैंने इसलिए यह लगा दिया और मेरे पास point is clear इसका मतलब यह है कि यह जो इसमें private columns हैं वो obviously यह दो इसमें private columns हैं तो इसका जो rank है वो 2 है और जो इसका null space है उसकी जो dimension है वो 1 है तो अब जब dimension null space की 1 है तो nullity 1 हो गई point is clear so nullity is equal to 1 मैं null space भी create कर देता हूँ वो एक vector से create होगा तो यहां से बड़ा simple सी बात यह है कि it is obviously x minus y plus 2z equal to 0 तो क्योंकि मेरे को a x बराबर 0 रखना पड़ेगा या t x बराबर 0 जो भी इसमें दिया है यह मुझे लिखना पड़ेगा kernel निकालने के लिए या nullity निकालने के लिए या null space निकालने के लिए तो मैंने इसको 0 कर दिया ओके तो x minus y plus 2z बराबर 0 और 3y minus 4z बराबर 0 तो obviously z जो है इसमें हमारे लिए free variable है और z को मैं मान रहा हूँ आप हमेशा ध्यान रखिए free variables को आप हमेशा standard basis मानना चाहिए तो मैं z को मान रहा हूँ obviously one ठीक अगर मुझे दो free variables मिलते तो मैं उनको मानता one zero एक बार और zero one दूसरी बार लेकिन मुझे चुकि यहां पर एक ही variable मिला है free variable तो मैं उसको one मानूंगा है ना तो यहां से मेरे पास y is immediately equal to four upon three clear अब यहां से यहां से x is equal to y minus 2z it is four by three minus two so it is minus two by three clear यानि के जो मेरा जो vector हुआ जो span करेगा मेरे corner को या solution space को वो हुआ x की value कितनी आई minus two by three y की value कितनी आई 4 by three और यह बन तो यह span करेगा एक और तरीके से इसको कर देता हूं आपके लिए तो मुझे इसको भी one करना पड़ेगा तो मैंने इसका एक बटे तीन कर दिया तो यह one हो गया ठीक है और चुकि पहली equation में तो कोई change है नहीं तो obviously x is equal to कितना आया हमारा minus two by three okay और मैं इसको pure echelon form में लाता हूं pure echelon form में लाने के लिए मुझे इसे zero करना पड़ेगा चीए ना तो मैंने यह जोड़कर r2 जोड़ दिया इसमें यह जोड़कर मैंने इसको zero कर दिया है ओके मैं यहां से फिर निकाल के दिखाता हूं आपको तो इस एक्स प्लस दो बटे तीन जट बरावर जीरो और यहां से एक्स बरावर माइनस में two by three z but z is equal to one so it is minus two by three same same values जो पीशे हैं ओके clear point is clear तो मैंने आपको कई तरहां से इस question को गरेकर दिखा दिया है इस तरह के question आते ही आते हैं exam में civil services में तो यह आप तो अच्छे से करने आने चाहिए ओके चलिए अच्छा एक बात और कि यह जो वेक्टर हमने निकाला था minus two by three four by three और one आम तोर से इसको ऐसे नहीं लिखना चाहिए जो हमने निकाला था इसको तीन से multiply किजे मतला इसको rationalize कर दीजे तो यह rationalize करते ही हो जाएगा minus two four और हमने तीन से multiply किया तो basically this is the vector that is spanning the solution space okay multiplication से कोई फरक नहीं पड़ता आप जानते हैं कि अगर x माना कोई vector है किसी vector space में तो cx shall be a vector in that vector space है ना यह हमको मालूम ने वेक्टर सबस्पेस की परिवाचा से अब आज की क्लास का last question देखते हैं आज काफी questions हो रहे हैं यह 63 वा question है ओवराल कोर्स का है 1982 civil services का है define a linear transformation तो linear transformation को मैं define कर चुका हूँ previous slides में prove that both the range and kernel of a linear transformation of vector spaces में कुछ slide वहले कह रहा था कि मैंने आपको kernel को इसको प्रूफ कर दिया इसको प्रूफ कर दिया इसको और रेंज को मैं थोड़ा बात में करूंगा तो रेंज वाला question मैं इस नहीं बोल रहा था कि मुझे मालूम था वह last में ले रहा है तो kernel को मैं already established कर चुका हूँ और range को मैं करने जा रहा हूँ चार लाइन का है वेक्टर स्पेस का सब स्पेस प्रूफ करना बहुत असान है तो यह अगर हमने इसके दो मेंबर माने टीवी के यानि के यह वी है यह obviously TV है clear clear और इसको मैं W कहूंगा तो इसके दो मेंबर मैंने W1 W2 माने और obviously अगर मेरे पास यह टीवी वन की मैपिंग में W1 को मान सकता हूं और बी टू की मैपिंग में W2 को मान सकता हूं तो W1 equal to TV1 and W2 equal to TV2 इसको कोई डाउब तो नहीं है अब अगर मैं C1 W1 और प्लस C2W2 को मुझे इसी में प्रूफ करना है इसी में सब शब्रूफ करने के लिए है ना यू नो ठीक न तो बस मुझे यह पूफ करना है नो C1W1 प्लस C2W2 यह हो गया ठीक न वेक्टर शपेस शॉरी लीनियर ट्रास्फपमेशन की डेफिनिशन से इस इकृल तु दिस थि तो आज मेरे ख्याल से आज आज आपको लीनेर ट्रांस्वोमेशन में इतना आ गया है कि आप लीनेर ट्रांस्वोमेशन को question तो करना शुरू करी सकते हैं मैं आने वाले classes में अब मैं mattresses शुरू करना जा रहा हूं linear transformation पे question I mean vector space पे overall question जारी रखूंगा और I am sorry थोड़ा सा मैंने शुरू में बोला है class में थोड़ा इस class में थोड़ा लेट हुआ है लेकिन आपने यह भी देखा होगा कि इस class में बीच बीच में बहुत जगा editing है क्योंकि जहां पर मेरे को लगा कि यहां पर कुछ और अच्छे चीज आपको बढ़ाई जा सकती थी तो मैंने वीडियो का उतना हिस्सा काटके बाद में शूट किया है और फिर मैंने आपको पढ़ाया है कारण सिर्फ एक है कि मैं आपको 500 में 400 मेरे चैनल का नाम है 400 यस 400 प्लस तो 400 प्लस की अगर मैं बात करता हूँ, IAS बनाने की बात करता हूँ तो इसका मतलब यह है कि हमको छुटी सी चुटी चीज़ों पर ध्यान दना होगा इसलिए मैंने कई जगा वीडियो को एडिट किया है और उसी में समय लगा है तो चलिए मिलते हैं नेक्स क्लास में, थैंक यू रिज़ु अच्छ